Rajasthan की राजनीति पर देश की नजरें रही हैं। केंद्रित केंद्र जो है राजनीति का वो राजस्थान रहा है, क्योंकि यहाँ पे चाहे बीजेपी की बात कर ले बात कर ले चाहे कांग्रेस की, यहाँ पे उठापटक चलती रहती है। आज हम मुलाकात कराएंगे ऐसे शख्स से जिसके बयानों से और जिसके युवा यूथ ब्रिगेड से वो किसी भी बड़े से बड़े नेता को मात दे सकते हैं। जी हमारे साथ राजकुमार रोत जो डूंगरपुर विधानसभा से सॉरी सांसद बन के आए हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई हो आपको कि आप एमपी चुने गए हैं और दूसरी तीसरी बार राजनीति में अच्छा कदम रख रहे हैं।
आपके चैनल के माध्यम से सारे दर्शकों को और आपको जोहार, धन्यवाद। आ, बिल्कुल बांसवाड़ा के अंदर जो चुनाव हुआ वो तो एक डिफ़िकल्ट चुनाव हुआ। आपने कहा कि मैं सबको मात दे सकता हूँ। एक्चुअली मैं सबकी ताकतवर नहीं हूँ, लेकिन मैं दिल से काम करता हूँ, लोगों के लिए काम करता हूँ, तो लोग ही मेरी ताकत है। तो जनता ने एक शानदार मैंडेट दिया मुझे और जनता स्वयं चुनाव लड़ी। उन्होंने एक तरफा मुझे बहुमत अच्छा दिया, इसलिए दिया कि मैंने दिल से रात दिन मेहनत की यूथ के लिए, यूथ की हर समस्या थी उसको ले, ट्राइबल को लेके। तो लोगों को लगा कि आदमी मेरे हमारे लिए, हमारे क्षेत्र के लिए, आने वाले भविष्य के लिए लड़ सकता है। उसी का नतीजा रहा कि मैं शानदार वोटों से जीता।
इंडिया गठबंधन के साथ आपने चुनाव लड़ा और जीत कर अभी आप बोल रहे हैं कि मैं स्वतंत्र हूँ।
देखो, वहाँ पर जो परिस्थितियाँ बनी, चुनाव से पहले जो इंडिया गठबंधन बना था उसमें हमारा नाम नहीं था। अवश्य इंडिया गठबंधन के हमारे डोटासरा जी और रंधावा जी का और सीएम साहब का अच्छा योगदान रहा। उन्होंने घोषणा की हमारे लिए, लेकिन वहाँ कांग्रेस का कैंडिडेट उतरा था, तो एक तरह से माने कि गठबंधन हुआ और नहीं भी हुआ, लेकिन जरूर इंडिया गठबंधन का हमारे चुनाव में उनका सहयोग रहा और स्थानीय हमारे दो तीन एमएलए जो थे, बांसवाड़ा, कुशलगढ़ और घाटोल, उनका बहुत अच्छा योगदान रहा। तो हम लोग स्वतंत्र रहना चाहेंगे, लेकिन अवश्य इंडिया गठबंधन को जब जरूरत पड़ेगी या हमें ज़रूरत पड़ी तो हम साथ में मिलकर काम करेंगे।
सबसे बड़ी पंचायत में जा रहे हैं, वहाँ पे नया सारा मजमा जो नया होगा, कैसे काम कर पाएंगे आप?
बहुत शानदार तरीके से काम करेंगे। ठीक है, आ, ये सवाल हालांकि ठीक नहीं है, लेकिन चलो आपने पूछ लिया। हर व्यक्ति पहली बार जाता है तो वो कंफ्यूज रहता है। मेरी एज कम है, लेकिन मैं अपने आप में एक आत्मविश्वास मजबूत है कि इस संविधान ने ये अधिकार दिया था जनता को और जनता ने मुझे चुन के भेजा है। मैं 22 लाख जन वोटर्स का, 22 लाख वोटर्स हैं और हमारे उस इलाके में 40 से 45 लाख जनसंख्या है, उन सब का प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ मैं। मैं बांसवाड़ा डूंगरपुर का ही नहीं, पूरे देश के ट्राइबल हो, एससी हो, ओबीसी हो, अन्य वर्ग, गरीब तबका, उन सब की आवाज़ बन के काम करूंगा मैं।
आदिवासी प्रदेश बनाने की मांग कहीं ना कहीं उठ रही है, बहुत पहले से उठ रही है, आपने भी कई बार उठाया।
हम्म, बिल्कुल ये वाजिब मांग है और ये होना चाहिए।
कैसे?
क्यों होना चाहिए ये तो ज़रूरत है, इसलिए पुरानी डिमांड है। और कैसे है कि आने वाले समय में अवश्य हमारी ताकत को बढ़ाएंगे हम लोग और अवश्य सेंट्रल गवर्नमेंट से इस मांग को पूरी करवाएंगे।
कहीं ऐसा लगता है कि अगर सुविधा को सुधार दिया जाए, थोड़ा मॉनिटरिंग अच्छी तरह कर ली जाए तो मांग नहीं हो?
देखो, आ, ये इसमें ये कह सकते हैं कि आज तेज़ी से बढ़ रहा है तो central state government central government ध्यान दे दे उस इलाके पे तो हो सकता है वो थोड़ा धीमा हो जाए, लेकिन मांग तो मांग रहेगी, क्योंकि पुराने कहते हैं कि वो इतिहास से जुड़ा हुआ है। पंद्रह सौ आदिवासी जो मानगढ़ में मारे गए उनके बलिदान से जुड़ा हुआ है, तो ये मांग तो हमेशा वाजिब रहेगी। लेकिन ये कह सकते हैं कि अगर गवर्नमेंट ध्यान दे दे थोड़ा विचार, वहाँ के लोग मतलब कुछ कमी ज़रूर आ सकती है, लेकिन ये तेज़ी से बढ़ रही है मांग।
एक बयान आपका बहुत वायरल हो रहा है कि मैं आदिवासी हूँ, हिंदू नहीं हूँ।
आ, बिल्कुल, इसलिए इस इस बात को लेकर सब लोग पूछते हैं। वास्तविक हमारे देश के कई लीडर, कई मीडिया इस बात को समझ नहीं पाया। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं समझदार हूँ, समझता हूँ। भाजपा के नेता बोलते हैं कि हम हिंदू हैं, लेकिन वो नॉमिनेशन फॉर्म भरने जाते हैं कि तब कहते हैं कि हिंदू विवाह अधिनियम लागू नहीं होता, मैं हिंदू नहीं हूँ। रिकॉर्ड में तो कह रहे हैं कि हम हिंदू नहीं हैं और भाषण में कह रहे हैं हम हिंदू हैं। ट्राइबल को सिर्फ वोट बैंक बनाने के लिए वो हिंदू हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम का जो तरीका चलाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया हुआ है कि आदिवासी हिंदू नहीं है। हिंदू विवाह अधिनियम जो कानून बना हुआ है उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि हिंदू विवाह अधिनियम आदिवासियों पे लागू नहीं होगा क्योंकि आदिवासी हिंदू नहीं है। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में जाते हैं तो इतिहास में भी ये चीज़ मिलेगी कि आदिवासी किसी भी धर्म में नहीं आता है, कबीलाई लोग हैं। और साथ ही हमारे कल्चर को देखेंगे, पूजा पद्धति को देखेंगे, रीति रिवाज को देखेंगे तो वो भी हिंदू धर्म से भिन्न पाया जाएगा।
प्रधानमंत्री मोदी ने भी सभाएं की थी वहाँ पे आपके क्षेत्र में, फिर भी आप तगड़े मतों से जीत के आए हैं।
इस लोकतंत्र में जनता ताकतवर है, राजकुमार रोत या मालवीय जी या मोदी जी ताकतवर नहीं है। बनना बनाती है, जनता बनाती है। मोदी जी की सभाएं रही लेकिन कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। आपने देखा होगा मोदी जी का जो शुरुआती जो इस लोकसभा चुनाव में जो चेंजिंग आया वो बांसवाड़ा सीट से आया। उस पॉइंट को अगर ध्यान से देखा जाए कि मोदी जी की जो उल्टी गिनती शुरू हुई, भाजपा की जो इंडिया की उल्टी गिनती शुरू हुई वो बांसवाड़ा से हुई है। वहां से उनका ये पूरा हुआ, उनके बयान जो थे मंगलसूत्र वाले ये वाले, वो सारी चीजें वहां से हुई है।
एमएलए के चुनाव आपने जीते और एमएलए का पद त्याग भी दिया आपने। हाल फिलहाल कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गम भी है तो कहीं खुशी भी है। किस प्रकार मैनेज कर रहे हैं, किस प्रकार फील हो रहा है आपको?
देखो, बिल्कुल इस, इस सदन को मैंने बहुत नज़दीक से देखा, पाँच साल यहाँ गुजारे, यहाँ के कर्मचारी, अधिकारी और हमारे एमएलए एक परिवार की तरह रहते थे।
तो अवश्य थोड़ा मन में हुआ कि मैं इस सदन को छोड़ के जा रहा हूँ और वो भी स्वेच्छा से छोड़ के जा रहा हूँ। अब हार जाते हैं बात अलग है, लेकिन चौरासी की जनता ने मुझे उनसत्तर हज़ार वोटों से जिताया था और बहुत कम समय में इस सदन को छोड़ के जा रहा हूँ। लेकिन खुशी भी इस बात की है कि मैं अब तक राजस्थान के लिए, इस क्षेत्र के लिए आवाज़ उठा रहा तो पूरे देश के हित के लिए देश की सबसे बड़ी संसद में जा रहा हूँ, तो खुशी भी है इस बात की।
आज सीएम भजनलाल शर्मा से मुलाकात हुई है, अटकलें तेज हैं बाहर गलियारों में सियासी में कि आप बीजेपी का दामन थाम, थाम सकते हैं।
गजब है। <laughs> मुख्यमंत्री बनने के बाद भजनलाल जी आज मुख्यमंत्री है। मुख्यमंत्री बनने के बाद वो पार्टी विशेष के नहीं होते, वो आम जनता के सभी पार्टी के लिए एक मुखिया के रूप में है। मुखिया की जिम्मेदारी होती है कि सभी को साथ में लेके चले और हमारी भी जिम्मेदारी, हमारा भी फर्ज बनता है कि मुखिया से हमारे क्षेत्र के डेवलप को लेके, हमारे क्षेत्र की जो भी कामकाज लेके उनको लेके मिले। तो हम, हमारे मुख्यमंत्री जी हैं, हमारे हैं, भाजपा के अकेले के तो हैं नहीं, किसी पार्टी विशेष के नहीं होते हैं, तो हमारे हैं मुख्यमंत्री है, तो हमारा फर्ज बनता है उनसे मिलने का और मिले। बाकी लोग गलियों में कुछ भी बात करें उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है।
आप टीचर बनना चाहते थे, बीएड भी किया आपने, फिर राजनीति में कदम रखा, ऐसा क्या मानस हुआ, कैसे क्या?
नेताओं ने, नेताओं ने परेशान किया, उनकी जो जिम्मेदारी थी, उनको जो काम करना चाहिए था वो काम नहीं किया, इसलिए प्लीज।
एक सवाल और भी है जहन में आ रहा है कि लगातार आप युवाओं के बीच में पॉपुलर रहे हैं, हाल फिलहाल भी आज नर्सिंग पैरामेडिकल के अभ्यर्थियों ने भी आपकी बुलाने की मांग उठाई थी, तो किस प्रकार देखते हैं, क्योंकि लगातार भर्तियां अटकी पड़ी हैं युवाओं की, बात एडिशनल टीचर की कर लें, फर्स्ट सेकंड थर्ड की कर लें, बात नर्सिंग की कर लें, तमाम ये भर्तियां हैं। युवा पहले भी आप शहीद स्मारक धरने हुए वहाँ पे भी जाके उनको समर्थन दिया था, तो हाल फिलहाल भी युवाओं के दिलों में आपका जो वर्चस्व है वो बना हुआ है, क्या कहेंगे आप?
इसलिए बना हुआ है कि और तब तक बना रहेगा जब युवाओं के लिए हम काम करेंगे। पिछले पाँच सालों में भर्तियों को लेकर, रिजर्वेशन को लेकर, यूथ की जो समस्या थी उनको लेकर मैंने पिछले पाँच सालों में राजस्थान विधानसभा में बात उठाई और उसको इम्प्लीमेंट भी करवाया। तो युवाओं को विश्वास है कि राजकुमार रोत हमारे लिए कुछ बेहतर कर सकता है, इसलिए युवाओं के मन में कहीं न कहीं मेरे प्रति संपत्ति है और उन वही हमारी ताकत है।
एक सवाल ये भी है कि बीजेपी के जो कदावर नेता हैं, कृषि मंत्री किरोड़ीलाल मीणा ने साफ कहा था कि प्राण जाए पर वचन न जाए, और सीटें हारने के बाद इस्तीफा देने के मैं कर लूँगा, वो तो कोई दिक्कत नहीं, इस्तीफा देने के बाद में इस्तीफा दे, देने की बात कही थी, लेकिन हाल फिलहाल वो कोई हलचल नहीं वहाँ से, क्या कहेंगे?
ये लास्ट ही सवाल है कि हम तो कहते हैं कि पूरी सरकार को देना चाहिए इस्तीफा, जिस तरह से राजस्थान में रहा है। किरोड़ीलाल जी ने कहा है कि प्राण जाए पर वचन नहीं जाए, तो मैं तो कहता हूँ जल्दी देना चाहिए उनको इस्तीफा, हैं? और वो खुश भी नहीं है उस पद पे, मुझे जहाँ तक लग रहा है कि वो नाराज़ हैं, वो लग ही नहीं रहा है कोई, तो देना चाहिए इस्तीफा, उनके वचन पे उनको कटिबद्ध रहना चाहिए।
कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष जो हैं, उन्होंने भी टीकाराम जूली ने भी तंज कसा है कि अब उनको पूरे मुख्यमंत्री को भी इस्तीफा देना चाहिए।
वो उनके लेवल का जो तन खसा है हम उस बात पे नहीं कहना चाहेंगे। हम तो जो किरोड़ी लाल जी वाला है, जो किरोड़ी लाल जी ने कहा है, और हम, हम भी कह रहे हैं भाई सरकार दे अगर सही तरीके से काम नहीं कर पा रही है तो।
एक अंतिम सवाल आपसे ये कि आपके पिताजी का साया आपसे बहुत पहले उठ चुका था, लेकिन क्या रहा ज़िंदगी में, किसका साथ रहा?
मेरी माता का और मेरे परिवार के सदस्यों का सहयोग रहा और वो परिस्थितियाँ और जो समस्याएं थी उन्होंने मुझे मजबूत बनाया।
ओके।
तो ये राजकुमार रोत थे जिन्होंने साफ कर दिया कि हाल फिलहाल युवाओं के मुद्दों की बात करें, बात करें ट्राइबल जो प्रदेश है या जो ट्राइबल क्षेत्र है उसके विकास की बात करें, वो कहीं ना कहीं पीछे नहीं हटने वाले। और सांसद बनने के बाद राजस्थान के उस एरिया की जो आवाज़ है वो बुलंद संसद में करेंगे, ऐसा राजकुमार रोत ने कहा है। सोई कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, The Nagari Media, Jaipur.